नमस्कार, manoj tiwari talk show में आपका स्वागत है। मैं हूं manoj tiwari और आज मेरे साथ हाई कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता, पूर्व बार एसोसिएशन अध्यक्ष और विख्यात criminal lawyer V P Srivastava ji हैं। अभी आपने अपनी पचास साल की यात्रा पूरी की है हाई कोर्ट में। आज हम v p श्रीवास्तव जी से ढेर सारी चर्चा करेंगे हाई कोर्ट के बारे में और उनके सामाजिक जीवन के बारे में। वकील साहब, आपका हमारे talk show में बहुत बहुत स्वागत है। आ, सबसे पहले तो हम यही जानना चाहेंगे, पचास साल की यात्रा बहुत होती है और पचास साल की जो यात्रा हुई उसके पीछे की क्या स्टोरी रही आपकी?
स्टोरी बहुत मज़ेदार रही।
<laughs> हाँ जी।
हाई कोर्ट के वकालत के सारे पहलू जिया, गरीबी से लेके ईमान आखिर तक का खूब एंजॉय किया।
जी जी। हम्म, जी जी जी।
सब सब अब सब संसाधन है, पहले कुछ भी नहीं था।
हमने तो सुना कि पढ़ाई के दौरान आप ट्यूशन भी पढ़ाते थे।
जी हाँ, वो पढ़ाई ट्यूशन भी था, सब कुछ था।
हाँ हाँ।
आर्थिक तंगी थी, वकालत में भी आर्थिक तंगी रही, काफ़ी कुछ रहा।
जी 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 जी।
ममफोर्डगंज से हाई कोर्ट पैदल भी जाने का भी अनुभव कई बार है।
हम्म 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 हम्म।
पैसे की तंगी, आज भगवान की दया सब कुछ है।
अच्छा सर, आपने अपनी शुरुआती पढ़ाई इलाहाबाद में की, एल एल बी की पढ़ाई आपने इलाहाबाद में की, B L L B आपने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से किया।
B L L B Allahabad university किया, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी किया।
आप बेसिकली सुल्तानपुर से बिलोंग करते हैं, जिसका ज्यूरिडिक्शन जो है वो लखनऊ बेंच है इलाहाबाद की। फिर आपने <laughs> इलाहाबाद को क्यों चुना?
शहर अच्छा लगा,
अच्छा।
लोग अच्छे लगे, और यहाँ पे पाँच सात साल मैं बिता बिता चुका था, इसलिए कि यही रुको।
हाँ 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 हाँ। हम्म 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 हम्म।
अच्छा, जब तैरना ही है मुझे तो कैसा भी सागर हो,
<laughs> हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे लखनऊ हमारे लिए अनभिज्ञ था, वैसे इलाहाबाद में अनभिज्ञ था।
और लखनऊ में बारह जिले ही केवल थे और यहाँ का स्कोप <laughs> ये सही था।
लखनऊ एक तालाब है, ये सागर था। हाँ,
अच्छा सर, आप सीनियर अधिवक्ता कब बने और सीनियर अधिवक्ता बनने का बनने पर आपको कैसा लगा?
मैं दो हज़ार छह में बना, अप्रैल दो हज़ार छह।
हाँ सर, इसके लिए कुछ एग्जाम उग्जाम या कुछ ऐसी चीज़ें जो है?
नहीं, ऐसा नहीं होता।
हाँ हाँ।
देखिए, अब तो थोड़ी प्रक्रिया डिफरेंट हो गई, उस समय प्रक्रिया थोड़ा डिफरेंट थी।
अच्छा अच्छा।
कोई एक जज, जैसे कोई आदमी
हम्म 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 हम्म।
विधि के क्षेत्र में कुछ अच्छा अच्छा कर रहा है, ज्ञान अर्जन कर चुका है, अच्छी बहस भी कर रहा है, ईमानदार है, तो कोई एक जज रेफर करता था कि साहब इनको सीनियर बनाया जाए।
हाँ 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 हाँ, तो जी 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 जी। हाँ हाँ हाँ। जी जी जी।
ये एडवोकेट्स एक्ट में और हाई कोर्ट रूल्स में दोनों में लिखा हुआ है।
हाँ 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 हाँ।
तो वो उसका पूरा बायोडाटा ले करके यहाँ इलाहाबाद में सारे जज, लखनऊ सारे जज को भेज दिया जाता था।
हम्म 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 हम्म
एक दिन सारे जज इकट्ठा होंगे और सीक्रेट बैलेट होता है
हम्म। अच्छा, तो उस पर नाम वो करते हैं हम्म।
कि हाँ यस या नो, तो ज़्यादा अगर मेजॉरिटी आ गई तो उसको सीनियर एडवोकेट बना देंगे।
जी जी।
अंतर पड़ जाएगा क्योंकि फिर तो अब आप ड्राफ्ट नहीं करा सकते, केवल सलाह दे सकते हैं, आप लिखा नहीं सकते, आप दस्तखत नहीं कर सकते, आप केवल आर्गू करेंगे, सुझाव देंगे।
हम्म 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 there are many number of the differences right now.
हाँ, बहुत ज़्यादा है, इसकी बहुत सीमित संख्या होती है, उसको सम्मान पूर्वक माना जाता है।
अच्छा सर, एक चीज़ और बात। हम्म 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 बिल्कुल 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 बिल्कुल।
ड्रेस बदल जाता है, हमारा ड्रेस कोट गाउन जजेस का एक हो जाता है सब।
हम्म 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 हम्म। अच्छा सर, आज की तारीख में कहा जाता है कि अधिवक्ताओं को सीनियर अधिवक्ता जो है जूनियर अधिवक्ताओं को कम जो है समय देते हैं और जज भी जो है जूनियर को नहीं सुनता है, सीनियर को सुनता है, ये कहाँ तक सही है?
नहीं, ये बात नहीं, ये बात सही, ये बात सही नहीं, इस पर एग्री नहीं करता।
हम्म। अच्छा सर, एक चीज़ बताइए।
मैं एक जानता हूँ जो आजकल अधिवक्ता है थोड़ा सा पढ़ाई की तरफ कम ध्यान दे रहा है,
हाँ। हम्म हम्म। नए अधिवक्ता की बात कर रहे हैं जी।
क्योंकि अगर पढ़ता रहे ज्ञान अर्जन होता रहेगा,
हम्म हम्म हम्म
फिर उसको रोक नहीं सकता कोई आगे बढ़ने से,
हम्म मेहनत सब कुछ है।
मेहनत ही।
अच्छा सर, एक चीज़ बताइए, सीनियर अधिवक्ता जज को राय देता है, मान लिया कोई ऐसा केस चल रहा है कि आपके विपक्ष का जो वकील है वो बहस कर रहा है और उस पर उस पर राय चाहिए, तो उस समय आपकी क्या भूमिका होती है? मतलब आप तो एक पक्ष ले रहे हैं।
देखिए, हम उस समय हमारी हैसियत न्याय मित्र,
अच्छा।
एमिकस क्यूरी, न्याय मित्र हिंदी में कहेंगे।
हम्म हम्म हम्म
अदालत बुलवाती है, जरा बुला के लाइए उनको, मैसेज डालिए, बुलवाइए।
हम्म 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 हम्म
और वो ये नहीं, मैं जब पहुंचूंगा उस समय ये नहीं कि आप क्या कौन बहस किया है, वो हमसे कहेंगे इस बात पे आपकी क्या सुझाव है, जो मेरा ज्ञान कह रहा है, जो भी मैंने सीखा है, जो भी समझ में आया, जानकारी है, बता देंगे ये है सही।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, जानकारी जी। हम्म
अब वो आप एक पार्टी पक्ष में पड़े, एक के खिलाफ पड़े, मैं नहीं जानता, मुझसे कोई मतलब नहीं।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, राय अक्सर जज मानते भी होंगे?
मानते हैं
जी जी जी। अच्छा सर, आप तो इतना पचास साल की जर्नी देखे हैं, न्याय में आज बहुत देरी होती है। आप यानी छियासी के केस सब चल रहे हैं जमानत के और तमाम ऐसे हैं, न्याय देर से मिलना भी एक अन्याय है, आखिर इसकी क्या वजह आप मानते हैं? जजों की कमी है, जजेस की कम योग्य?
जजेस की कमी, जजेस की कमी,
हाँ।
जनता का न्याय के प्रति ज़्यादा जागरूक होना,
अच्छा, वो वो एक ना एक चीज़ है।
उससे उससे लिटिगेशन बढ़ा है,
आ, ये बात है।
क्राइम रेट बढ़ा है।
हम्म हम्म
इधर थोड़ा सा कंट्रोल हुआ, लेकिन पहले क्राइम
अच्छा सर, इसमें सुधार कैसे हो सकता है? सुधार कैसे हो सकता है?
हो सकता है।
जी।
ऐसी एक सिचुएशन आई थी सन सड़सठ अड़सठ में, उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में कुछ एडिशनल रिटायर्ड जजेस को एक एक साल के लिए बुला लिया गया था।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, पेंडिंग केसेज को वो करने के लिए।
हाँ, निपटवाइए, तो हल्का हुआ लोड।
हाँ। अच्छा सर, हाँ हाँ
तो एक सौ साठ आदमी हमारे यहाँ हैं एज ए जज अपॉइंट करना, यहाँ लखनऊ मिला के कभी भी सौ से ऊपर नहीं गए हम।
हाँ हाँ हाँ। संख्या ही नहीं पूरी हुई। इसकी सर क्या कोर्ट रूम नहीं होना या सरकार अपने ऊपर ज़्यादा खर्चा मान।
कोर्ट यहाँ खाली पड़ी है,
हाँ।
कोर्ट कम से कम तीसियों कोर्ट में ताले लगे हैं, बैठने वाला कोई नहीं है। हाँ, इंफ्रास्ट्रक्चर कमी है, जजेस का रेजिडेंस नहीं है,
हम्म। अच्छा सर, एक चीज़ बताइए, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि प्ली बार्गेनिंग और लोक अदालत के द्वारा जो है कम किया जा सके?
नहीं भाई कानून के दायरे में चलेंगे ना।
हम्म
कानून तो पार्लियामेंट बनाएगी या असेंबली बनाएगी।
हम्म। प्ली बार्गेनिंग तो है आपके यहाँ।
प्री बार्गेनिंग है छोटे ऑफेंसेस के लिए, अब मर्डर केस में थोड़ा हो जाएगा।
अच्छा अच्छा। नहीं नहीं, आजीवन कारावास या मृत्युदंड की सजा में नहीं है।
छोटे नहीं नहीं छोटे छोटे अपराध, समझौते भी परमिसिबल है, छोटे छोटे अपराध।
हम्म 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 हम्म, हाँ हाँ हाँ।
मैं हमने आपको गाली दे दी, आपने मुझे माफ़ कर दिया, समझौता, बात खत्म हो गई है।
हम्म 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 हम्म,
लेकिन हम आपके किसी का हाथ पैर तोड़ दें,
हाँ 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 हाँ, ये नहीं। अच्छा सर, आधुनिक तकनीकी और तब की तकनीकी, जब आप जो है, आप तो आधुनिक में भी हैं तब भी थे, आ, क्या बदल गया न्यायालय में, अधिवक्ता में, वादी प्रतिवादी के बीच में क्या संबंध ऐसे बदल गए?
ज़्यादा आधुनिक तकनीक से ज़्यादा बढ़िया है, बहुत ही बढ़िया है।
हाँ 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 हाँ।
बहुत कुछ निकल के आ जा रहा सामने, पहले उतना नहीं आता था।
हम्म हम्म हम्म
लॉ का ज्ञान, ये कंप्यूटर, नेट, इंटरनेट वगैरह काफ़ी इसने सहयोग दिया, आसान हो गया।
हम्म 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 हम्म। मतलब अब आसान हो गया कहने का मतलब। सर एक चीज़ बताइए, जैसे कि पहले वकील भी कम होते थे, अधिवक्ता भी कम होते थे, पढ़ते कम थे, ला के पढ़ाई एक अपने आप में ही ऑनर थी और वकालत करना तो बहुत बड़ा ऑनर था। आज बहुत लोग डिग्री ले ले रहे हैं और बस वकील बन जा रहे हैं, कहने के लिए वकील बन जा रहे हैं, वकालत कर नहीं रहे हैं। लेकिन कुछ जूनियर अधिवक्ता हैं जो वकालत करना भी चाहते हैं, उनकी सुरक्षा जो है आज नहीं हो पा रही है, या उनके लिए उनको दूसरा काम करना।
एक बात बताइए, ओलंपिक होता है, सौ आदमी दौड़ते, फर्स्ट कौन आता है?
जी। हाँ, एक आता है जो सबसे बेस्ट होता है।
तो ऐसा नहीं है, भीड़ है हर जगह, कौन सी जगह ऐसी नहीं जहाँ भीड़ ना हो।
हम्म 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 हम्म
आई ए एस में आप इंटरव्यू देने जाएं, एग्ज़ाम देने जाएं, कितने लोग रहते हैं, कितने सेलेक्ट होते हैं।
हम्म
ऐसे ही जो लड़का मेहनती है, ईमानदार है, अच्छी तैयारी कर और निकल के बाहर आएगा।
हम्म। अच्छा सर, आप तो अधिवक्ताओं के नेता रहे हैं, बार एसोसिएशन के अध्यक्ष भी रहे हैं। अक्सर आप लोग एक बात बोलते हैं कि बार और बेंच में सामंजस्य होना चाहिए, बार और बेंच में सामंजस्य होना चाहिए। क्या ऐसी बात होती है कि बार और बेंच में सामंजस्य नहीं होता है?
थोड़ा सा जजेस का थोड़ा व्यवहार,
ईगो प्रॉब्लम,
कुछ ईगो प्रॉब्लम। पहले जैसे हम लोग शुरुआत में थे, अगर कहीं हम गलत कर रहे हैं, जजेस जो फादरली ट्रीटमेंट देते थे, अरे भाई तुमने ये इसको इसको क्यों नहीं पढ़ा, जाकर पढ़ के आइए, एक सबक था। आज पढ़ के नहीं आया तो उस पर थोड़ा सा व्यवहार में परिवर्तन है जजेस में।
मतलब जज उसको सुझाव नहीं देते हैं, बशर्ते उसको तुरंत खारिज या जो है दूसरा ही ट्रीटमेंट, दूसरा ट्रीटमेंट कर दें।
हाँ, वो थोड़ा सा व्यवहार में परिवर्तन आना चाहिए, मैं तो कहूँगा।
अच्छा सर, आपको नहीं लगता कि आज स्वास्थ्य और शिक्षा
बड़ा अच्छे जजेस अब भी हैं, ऐसा नहीं है, अच्छे भी हैं, बहुत अच्छे अच्छे भी हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो
हम्म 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 हम्म। अच्छा सर, आपको नहीं लगता कि जो है शिक्षा और स्वास्थ्य की तरह न्याय भी अब महंगा हो गया, गरीब आदमी के लिए न्याय रहा नहीं?
सही है, ये बिल्कुल सही है, महंगा हो गया नहीं है, महंगा हो चुका, बहुत महंगा हो चुका।
हम्म। तो नेचुरल नेचुरल न्याय के साथ न्याय कहाँ होगा? हम्म।
पहले मैं,
तो ये तो ये तो आम जनमानस के दिमाग में डर भर जाएगा सर, तो इसके कोई सुझाव देंगे कि
लेकिन उससे क्या हुआ, अपराध कोई कम हो गया क्या?
हम्म
अपराध कोई कम हो गया क्या उससे?
हम्म
जहाँ तक महंगाई की बात, सॉरी, जहाँ तक महंगा हो गया तो हर जगह महंगा हो रहा है।
हम्म न्याय महंगा। हम्म
वकील भी अपना स्टेचर आगे बढ़ा रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अरे पहले जब मैं वकालत में आया था तो एक रुपया किलो गेहूँ मिलता था, आज आप आप देख लीजिए क्या भाव है।
<laughs> बीस रुपये, हाँ बिल्कुल सर। अच्छा सर, एक बहुत बड़ा प्रश्न है, आप लोग भी इस बात को उठाते हैं कि अक्सर एक ही केस में एक ही केस में एक जज जो है दूसरा फैसला देता है, एक जज दूसरा फैसला देता है।
ये माइंडसेट है, माइंडसेट है।
ये जो स्वविवेक का अधिकार है, क्या ऐसा नहीं कि स्वविवेक का अधिकार खत्म होना चाहिए, संवैधानिक अधिकार ही होना चाहिए?
नहीं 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 नहीं, फिर तो फिर आप कंप्यूटर में डाल दीजिए, फैसला आ जाएगा।
हम्म हम्म
ऐसा नहीं है, सी आर पी सी यहाँ तक उन्होंने कर दिया सी आर पी सी में, अगर अलग अलग विचार है आपके
हम्म हम्म
तो आप अलग अलग फैसला दे सकते हैं,
फैसला दे सकते हैं, केस का आधार एक हो तो कोई दिक्कत नहीं।
नहीं वरना अलग अलग विचार आप कीजिए।
हम्म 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 हम्म
सी आर पी सी में है, फिर इसका तीसरे जज को जाता है, उसका फैसला लिया जाता है।
हम्म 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 हम्म। तो सर एक बात और बताइए, जैसे कभी कभी आप तो वरिष्ठ अधिवक्ता हैं, क्या जुडिशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होनी चाहिए? कभी कभी देखा जाता है कि किसी केस में लोअर कोर्ट ने सजा दे दी, हाई कोर्ट या उसके अपर कोर्ट ने उसको बरी कर दिया, तो ऐसे में जो लोअर कोर्ट ने सजा दी है, क्या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होनी चाहिए? किसी को तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए कि where he have done mistake.
नहीं देखिए, तो तो फिर वही आ गया विवेक का, ये नहीं कहा जा सकता कि भाई अब आपने गलत फैसला दिया, नहीं, सोच है उसकी समझ में आया, हाई कोर्ट समझ कुछ और आया, सुप्रीम कोर्ट समझ कुछ और आ जा रहा है, ये तो अपना
हम्म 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 हम्म। अच्छा सर, वो जजों की नियुक्ति पर अक्सर सवाल उठते हैं, कहा जाता है इसमें नेपोटिज्म ज़्यादा है, परिवारवाद ज़्यादा है। क्या आप इस बात से सहमत हैं कि जजों की नियुक्ति में पारदर्शिता होनी चाहिए?
बिल्कुल सहमत हूँ, बिल्कुल पारदर्शिता होनी चाहिए, बिल्कुल सहमत हूँ।
हम्म
परिवारवाद खत्म होना चाहिए, आम आदमी आना चाहिए,
बार बार के अधिवक्ताओं से संपर्क करना, मतलब बार से राय लेनी चाहिए या बार के ही अधिवक्ताओं को?
बिल्कुल लेनी चाहिए। जो उनके निगाह में जो समझदार अधिवक्ता है उससे सलाह लेनी चाहिए।
सर आपका भी एक बार हमने सुना कि जज बनने का नंबर आया था या जज बनने में नाम था, फिर आपने इनकार क्यों कर दिया?
आया था, टाइम बहुत कम था,
हम्म।
सात साल मिल रहा था, क्या करने के लिए जाएं।
और जज होते तो मैं शायद आज इंटरव्यू भी ना कर पाता। <laughs> अच्छा सर, एक चीज़ और बताइए, बार एसोसिएशन का चुनाव होता है, हर साल होता है सर, बीस लाख से एक करोड़ डेढ़ करोड़ तक वकील साहब लोग खर्च करते हैं, ये रिकवरी भी होने का कोई चांस रहता है कि कैसे, ये क्यों खर्च?
मैं भी प्रेसिडेंट रहा,
हम्म
जिसमें प्रेसिडेंट था उस हुआ हूँ, उस समय हमारा पर डे के अस्सी से सौ केस लगते थे।
हम्म हम्म
प्रेसिडेंट होने के बाद हो गया सत्तर अस्सी, कम हुआ, बढ़ा नहीं।
हम्म हम्म अच्छा। हम्म। तो इतना खर्च क्यों करते हैं अधिवक्ता लोग, फिर इसकी रिकवरी कैसे करते हैं?
ये सब अब मैं इसके बारे में बड़ा गोपनीय है, उसका चक्कर न खोलिए, क्यों करते हैं मैं जानता हूँ, लेकिन उसको बहुत से लोग ऐसे हैं कि ठीक है थोड़ा नाम मिलेगा, बहुत से लोग ऐसा है सम्मान मिलेगा, बहुत से ऐसे हैं कुछ काम बढ़ेगा।
हाँ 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 हाँ। अच्छा, फीस इंक्रीज कर दे, फीस इंक्रीज कर देंगे।
फीस इंक्रीज करेगी आपके व्यक्तिगत का परफॉर्मेंस से।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, माउथ कन्विंसिंग होगी कि हाँ फला वकील अच्छा है, तब जो है कैसे।
आप आप अगर सम, बढ़िया काम कर रहे हैं, ज्ञान है, फीस बढ़ जाएगी।
हम्म।
हाँ।
चलिए सर, आप तो बार एसोसिएशन में रुचि लेते हैं और लेते हैं, अभी आप लड़े भी थे।
और ले लेता हूँ, रहता हूँ, सक्रिय रहता हूँ। हाँ,
अभी एक बदलाव manoj tiwari talk show की एक सूचना मिली है कि एक बदलाव होने जा रहा है बार एसोसिएशन के उसमें, जो पच्चीस एफ आर जीवन भर में अपना दाखिल किया होगा, पच्चीस एफ आर होगा जिसका, वही अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ेगा। क्या ये
ऐसा तो कुछ अभी नहीं आया,
बहरहाल मुझे सूचना मिली है, अभी सामने नहीं आया है, हो सकता है भविष्य में आ जाए।
नहीं आएगा, देखा जाएगा तो रूल्स चेंज करना पड़ेगा।
जी जी जी, अमेंडमेंट की बात हो रही है।
हाँ,
अच्छा, ये जूनियर अधिवक्ताओं को सुरक्षा देने के लिए ये भी है कि पाँच सौ रुपये क्लाइंट को देना होगा, जिसका जो है चार सौ सत्तर रुपये उनके पी एफ अकाउंट में जाएगा।
बाईलॉज चेंज होगा।
ये आपको कितना अच्छा?
ये हर साल चलता है चुनाव में कुछ न कुछ जस्ट वोट लेने के चक्कर में होता होता कुछ नहीं है।
अच्छा। हम्म। तो हम लोग माने कि वी पी श्रीवास्तव जी जो है इस बार बार एसोसिएशन का चुनाव लड़ेंगे?
नहीं भाई, ऐसे क्या बात कर रहे हो, ये भी नहीं कहता मैं क्या करूँगा मैं नहीं जानता, कल क्या करूँगा नहीं जानता, आज के दिन मैं जानता हूँ बस।
अच्छा। <laughs> आप नहीं लड़ेंगे? हाँ, अच्छा। <laughs> जी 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 जी। अच्छा सर, एक चीज़ बताइए, आप राजनीतिक विचारधारा की मैं अगर बात करूं तो कौन सी राजनीतिक विचारधारा आपको ज़्यादा अच्छी लगती है?
जो देश के हित में हो,
हम्म।
देश के हित में हो,
हम्म हम्म हम्म
जो अपना व्यक्तिगत स्वार्थ छोड़ के देश की सोचे।
हम्म। तो सत्तर साल से तो सारे हम्म
तो मेरी समझ में जो आया है इस समय, भारतीय जनता पार्टी देश को वरीयता देती है, व्यक्तिगत स्वार्थ को सेकेंडरी देती है, इसलिए मैं उसको सपोर्ट करता हूँ।
हम्म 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 हम्म
एक समय ऐसा था जब इंदिरा जी को भी सपोर्ट करता, सेवेंटी वन की लड़ाई के बाद से।
हाँ हम्म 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 हम्म।
अब इस समय बीजेपी को चूंकि राष्ट्र राष्ट्र के बारे में सोचती है,
तो क्या लगता है कि दो हज़ार चौबीस में जो है लोकसभा का चुनाव आ रहा है, तो विपक्ष तो
उम्मीद है, उम्मीद है। अभी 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 विपक्ष में कोई ऐसा दमदार आदमी है नहीं जो उनको मोदी को चैलेंज दे सके।
यानी मोदी को कि भारतीय जनता पार्टी को?
जब मोदी मोदी रहेंगे तो भारतीय जनता पार्टी जिंदा रहेंगे।
तो आपको नहीं लगता लोकतंत्र लोकतंत्र एक व्यक्तिवादी होता जा रहा है, जैसे पहले इंदिरा गांधी इंदिरा हम्म हम्म
ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। आपका नेता आपने चुन रखा है, ये कायदे का है। आज तक जिसने, अरे भाई ऐसा कौन सा नेता इक्कीस लाख रुपए, साढ़े इक्कीस लाख रुपए लेकर के एज चीफ मिनिस्टर बचाया था बारह चौदह साल में, चलते ही सब दान कर दिया।
हम्म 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 हम्म। सर, पचास सालों में कोई ऐसा पल आया हो जो आपकी ज़िंदगी का सबसे यादगार पल हो इस यात्रा में?
कैसे कैसे किस संदर्भ में?
चाहे आप अदालती कोई घटना बता दीजिए, चाहे जो है अपने पचास साल की जर्नी वाली बात बता।
अरे बहुत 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 कुछ हुआ है।
हम्म।
सबसे बड़ा सहयोग रहा है श्रीमती जी का।
अच्छा।
बड़े कायदे के परिवार की थी, पैसे वाले थे और हमारे साथ आई आर्थिक तंगी झेल के हमेशा सपोर्ट में खड़ी रही।
हम्म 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 हम्म
फिर एंजॉय भी किया, थोड़ा अन टाइम भी चली गई, कोई बात नहीं, चली गई।
हम्म हम्म
अदालतों के बड़े बड़े किस्से हैं, कहाँ कहाँ तक बताऊँ।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा सर, एक चीज़ और बताइए, कभी कभी ये देखा जाता है कि अधिवक्ता लोग प्रोफेशनल इथिक के खिलाफ काम करते हैं। दो चीज़ें, जैसे कि प्रोफेशनल इथिक्स में है कि आप कोई ज़मीन का कारोबार ना करिए या विवादित ज़मीनें ना खरीदिए जिसका आप मुकदमा लड़ रहे हैं, वो ये भी करने लगे।
गलत है, गलत है। देखिए, कबीरदास जी ने कहा दो नाव पैर रखना,
हम्म। और सर कभी कभी तो ये देखा जाता है पक्ष का अधिवक्ता विपक्ष के अधिवक्ता से मिल लेता है।
ऐसा नहीं, ऐसा रेरेस्ट है। कोई बेईमान होगा वो अलग बात है, रेरेस्ट है।
हम्म हम्म
और इतने बड़े सागर में अगर पॉइंट वन परसेंट ऐसा कोई निकल गया
हम्म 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 हम्म।
तो वो गंदगी ना के बराबर है, जबकि और विभागों में गंदगी भरी पड़ी है।
अच्छा सर। हम्म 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 हम्म।
हमने तो नहीं देखा आज तक, ना मुझे किसी ने ऑफर किया, ना मैंने आज तक दिया किसी को।
अच्छा सर, एक चीज़ और बताइए।
लाखों मुकदमे कर चुका हूँ मैं।
बिल्कुल। अच्छा सर, क्या जजों के ऊपर कोई वैचारिक दबाव होता है या संवैधानिक दबाव होता है?
नो, कोई दबाव नहीं है, स्वतंत्र हैं व्यक्तिगत रूप से, कानून के दायरे में काम कर रहे हैं, कोई दबाव नहीं है।
हम्म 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 हम्म
किस बात का दबाव होगा? उनको कोई हटा नहीं सकता पद से।
हम्म हम्म हम्म
मान लीजिए किसी के नागवार भी लगे, ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर लेगा? इतने राइडर लगे हैं कि यहाँ से भेज देंगे मध्य प्रदेश, रहेंगे तभी जज ना।
अपील। हम्म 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 हम्म
अच्छा, इतने राइडर्स लगे, जल्दी ट्रांसफर नहीं होगा जब तक सुप्रीम कोर्ट ना कहे।
हम्म हम्म। हाँ, उनको हटाया भी नहीं जा सकता, संसद में इम्पीचमेंट लाना होगा।
हाँ, हटाया नहीं जा सकता, क्या ये बात का दबाव उनको।
हम्म। अच्छा सर, अब अंत में जो है आप वरिष्ठ अधिवक्ता हैं, अपने जूनियर अधिवक्ताओं को और समाज को क्या संदेश देना चाहेंगे?
सीधा सुझाव भाई, मेहनत, पढ़ाई, चार घंटा पाँच घंटा किताबों में बिताओ, तीन चार साल में बाहर आ जाओगे,
हम्म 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 सही।
उभर के सामने आ जाओगे।
हम्म
और नहीं करोगे तो फिर तो।
बिल्कुल। आ, सर, आप हमारे talk show में भाग लिए, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपके एक सौ पचासवीं जब वर्षगांठ पड़ेगी इस यात्रा की तो फिर इंटरव्यू करेंगे। <laughs> जैसा कि आपने देखा, आज हमारे साथ थे वरिष्ठ अधिवक्ता वी पी श्रीवास्तव जी, और आपने बताया कि मेहनत मेहनत एक ऐसी चीज़ है जिससे कुछ भी प्राप्त किया जा सकता है। जूनियर अधिवक्ताओं को और लोगों को मेहनत करनी चाहिए। आगे भी हम ऐसे ही वरिष्ठ लोगों से आपकी मुलाकात करवाते रहेंगे। दीजिए manoj tiwari की इजाज़त, देखते रहिए manoj tiwari talk show.